हमारे इतिहास के पन्नों में कितने ही सामराज्यों के उत्थान और पतन की घटनाएं तथा वीर गाथाएं अंकित हैं जिनके साक्षी रहे हैं अतीत के दस्तावेज ये दुर्ग, महल, समाधियां, छत्रियां अपने अवशेशों में अतीत को संजोए हुए कौन थे वे लोग? कैसा था उस समय का जीवन? यह जानने के लिए आई ये पल्टें अतीत के पन्नों को पंद्रवी शताब्दी का समय भारत में अनेक छोटे बड़े राज्जे थे उन में से एक था मेवाड मेवाड जो उस समय राजपूताना के एक प्रमुख राज्जे के रूप में उभरा था यह वह काल था जब भारत में मुगलों का शासन बड़ता चला जा रहा था अनेक राज्जे मुगलों की अधिनता स्वीकार कर चुके थे इधर उत्तर भारत में राजपूत एक प्रमुख शक्ती थे मेवाड पर सिसोधिया वंश के राजपूतों का शासन था जिनका मुगलों के साथ बराबर विरूद बना रहता था मेवाड के इतियास के पन्नों को पल्टें तो एक प्रमुख शूरवीर का नाम उभरता है यह नाम है महराना प्रताप का महराना प्रताप शौरिक के प्रतीक मात्र भूमी पर मर मिटने वाले सुतंत्रता के पुजारी वीर प्रताप की शौरे गाथाओं से अरावली की घाटी आज भी गूझ रही है शिर दे ना दे धरा आबड़ पनरी जीवा ना सिर दे ना दे धरा सोही रान परताप भूमहारा मेवाडी शिरिदार नील तोडारा अश्वार राना सुने तो जाए जेरे मेवाडी शिरिदार नील तोडारा अश्वार राना सुने तो जाए जेरे सुने तो जाए जेरे मेवाडी राना सुने तो जाए जेरे मेवाडी शिरिदार नील तोडारा मेवाण के दो प्रमुख के लिए हैं कुम्भलगर और चित्तोडगर पंद्रवी और सोलवी शताबदी में मेवाण के राणा कुम्भा और राणा सांगा ने मेवाण की कीर्ती को शिखर तक पहुँचाया उनी के वन्षज महाराणा प्रताप का जन्म 9 मै 1540 को कुम्भलगर के किले में हुआ यहीं इसी स्थान पर कुम्भलगर के तत्कालीन महाराणा उदय सिंग और महाराणी जैवंती बाई का पुत्र प्रताप कि मेवाण का उत्तरा धिकारी प्रजा का दुलारा भीलों की देखरेक में पला बड़ा जिसे प्यार से वे कूका कहते थे मेवाण का भावी महाराणा वनवासियों के साथ बेहत प्रसंद रहता देश प्रेम की ज्वाला उसके हृदय में सदा प्रज्वलित रहती जो उसे अपने पूर्वजों से विरासत में मिली थी मेवाण सदा से ही मुगलों की आँख की किरकरी रहा और युद्ध होते रहा मेवाण का राजनीतिक महत्व तो था ही साथ ही वह गंगा भूमी के व्यापार मार्ग को पश्चमी तट से जोड़ता था अतह मेवाण को अपने अधीन करना मुगल शासकों के लिए ज़रूरी हो गया था मध्यकालीन भारत का इतियास देखें तो पाएंगे के उस काल में महत्वा कांक्शी मुगल समराट अकबर का सामराज्य लगभग पूरे भारत में च्छा चुका था अनेक राजपूस सरदार यहां तक के राणा प्रताप के कुछ परिजन भी अकबर की अधीनता स्वीकार कर चुके थे और परिणाम स्वरूप उन्हें मिले थे उँची ओहदे उँची पद्वियां और जागीरें पर राणा प्रताप अकबर जैसी महा पराक्रमी सम्राट की सामने नहीं जुके कहा जाता है कि 28 फरवरी सन 1572 को होली के दिन प्रताप का गोगुंदा के किले में राज्या विशेक हुआ जब प्रताप का राज्या विशेक हुआ तब उन्हें न कोई राज्धानी मिली न साधनों का जरिया वे बहुत कम साधनों से ही मुगल सम्राट से जूजते रहे प्रताप ने हर संकट को चुनौती समझा और इस से उनके संकल्प और अधिक मजबूत होते गए अकबर ने राणा प्रताप को यह समझाने के लिए के वहें उनकी अधिनता स्विकार कर लें अनेक दूत भीजे पर राणा स्वाभी मानी थे देश भक थे वे नहीं माने उनका राजसी वैभव छूट गया किन्तु कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी राणा प्रताप ने अकबर की अधिनता को स्विकार नहीं किया जैसी उनकी पैनी तलवार थी वैसा ही चौकन्ना था राणा प्रताप का प्रिये घुडा चे तक मेवार की भौगोलिक स्थिति को देखें तो पाएंगे कि इसका अधिकांश भाग पत्रीला और पहाडी है आसपास जंगल है और जन जातियों की बस्तियां है राणा प्रताप ने जन जातियों के रण बाकुरों को अपने साथ लिया और युद्ध की तयारियां करते रहे अट्ठारा जून सन पंद्रा सो चेहतर इस्वी को अट्ठारा जून सन पंद्रा सो चेहतर इस्वी को अकबर की सेना और महराना प्रताप के बीच इतिहास प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध हुआ एक और राजा मान सिंग के नित्रत में अकबर की विशाल सेना थी कहा जाता है इस सेना में दस हजार घुड सवार थे और हजारों पैदल शिपाहीं थे दूसरी ओर राणा प्रताप की सेना में केवल तीन हजार घुड सवार और मुठी भर सैनिक थे मगर ये सैनिक मात्र भूमी पर मर मिटने वाले रण बाकुरे थे कि संध क्याती थे तीन है। कि संध क्याती है और मिटने रण का साथ प्रताप नहीं सहें हारे लुड साथ विश्व प्रसिद्ध हल्दी गाटी है, जहां से होकर प्रताप की सेनाओं ने इस गाटी को पार करके उस पार खमनोर के समीब खड़ी मुगल सेनाओं से संगर्ष किया था इस गाटी की विशेशता ये है कि इस गाटी के जो मिट्टी है उसका रंग पीलापन लिये हुए है इसलिए हल्दी के समान रंग वाली मिट्टी का होने के कारण इसको हल्दी गाटी कहा जाता है यह बहुत ही तंग दर्रा है जिसमें से होकर प्रताप की सेनाओं ने आगे बढ़ करके मुगलों की सेनाओं का विरूत किया था यह रक्त तलाई है रक्त तलाई का अर्थ है कि जहां पर खून की तलाई भर गई थी खून का तालाब बन गया था आपको विदित है कि इस और हल्दी गाटी है, हल्दी गाटी का जो मुह है वो लगबग यहां से 1.5 किलो मिटर दूर है, इसी तरफ बाई और मुगलों की सेनाओं का पडाव था, यह जिस और आप अभी यह बंबूल के पेड़ हैं, इन पेड़ों के पीछे उस जमाने में के करती बढ़ती इस स्थान तक आई थी, मुगलों की सेनाओं हल्दी गाटी के मुह तक पोंची थी, प्रताप की सेनाओं ने उनको खदेड़ते खदेड़ते लगबग देड़ किलो मिटर तक यहां ले आए, यही वैस्थान है जहां पर मुगल सेना के सेनापती मान सिंग के हाती पर, प्रताप ने अपने घोडे पर चलांग लगाई थी, और यही वैस्थान है जहां पर चेट तक का पिछला पेर, हाती की सून में बंडी तलवार के कारण कट गया था, यही वैस्थान है जहां पर हकीम खांसूर ने प्रताप को सला दी थी, कि वो पीछे लोड जा कि महाराना प्रताब मैं हूँ और इस प्रकार भैंकर अंतिम युद्ध की परनेती है, वो यहां पर खून की सरीता के रूप में हुई थी, यहां पर एक वीर विशेश का भी में नाम लेना चाहूंगा, वीर वर पूंजा जिसके साथी लोग इन पहाडियों के अंदर और वो भी इस लड़ाई में अपने पुत्रों के साथ मुझूद था यहां पर अब लड़ता हुआ मारा गया, और यह मद्य स्थल था जहां पर भैंकर युद्ध हुआ, यहां पर लाशें पढ़ गई और चारों और से घमासान होने लगा, हल्दी घाटी का युद्ध एक दिन में ही समाप्थ हो गया, राणा प्रताप के हाथ से गोगुंदा का किला और कुम्भल गड़ निकल गया, लेकिन प्रताप का मस्तक नहीं जुका, हल्दी घाटी युद्ध समाप्थ हो जाने पर भी महराना प्रताप का संगर्ष जीवन भर चलता रहा, पराजित हो जाने पर भी अरावली की घाटी गुंज उठी प्रताप की कीर्ती और पराक्रम की गाथा से, प्रताप की यशो गाथा नेवार तक ही सीमित नहीं रही, बलकि समूचे देश में फैल गई, हल दी घाटी रंगी खुन सुना लो बहियो जाए, हल दी घाटी रंगी खुन सुना लो बहियो जाए, चमकी मेवाडी तलवार बैग्या खुना रा पर नाल राणा, सुन ताजा जोजे मेवाडी राणा, सुन ताजा जोजे मेवाडी शिरदार नील, भोडारा असवार राणा, सुन ताजा जोजे राणा ने जंगल में शरण ली, हल्दी घाटी युद्ध के पश्चात, राणा प्रताप के सामने समस्या थी के राजधानी कहां ले जाएं, उदयपूर से 16 किलो मीटर दूर एक स्थान था चावंड, चावंड एक ऐसा स्थान था जहां पहुँचने के लिए लंबा पहाडी रास्ता पार करना पड़ता था, यहां पानी की भी सुविधा थी, यहीं उन्होंने अपनी नई राजधानी बनाई और शासन व्यवस्था मजबूत की, राणा प्रताप ने भामा शाह और भील सरदारों के साथ मिलकर धन और जनशक्ति संगठित की, राणा प्रताप ने छापा मार युद्ध जारी रखा, सन 1589 के बाद राणा पर मुगलों का दबाव कुछ कम हुआ, क्योंकि अकबर का ध्यान अब पूर्वी भारत के विद्रोह और उत्तरपश्चमी सीमावर्ती गतिविधियों पर था, राणा ने अवसर का लाब उठा कर चित्तोड और मांडलगड को छोड़ अपने राज्य का एक प्रमुख हिस्सा वापस हासिल कर लिया, और मेवाड फिर से स्वतंत्र हो गया, ऐसा माना जाता है कि मेवाड के सिंग राणा प्रताप शेर का शिकार करते हुए गहरी चोट खाकर घायल हो गये, और 19 जन्वरी सन 1597 को चावंड में ही महराणा प्रताप ने अपना शरीर त्याग दिया, महराणा प्रताप ने ऐसे उची आदर्शों को स्थापित किया, जो देश और काल की सीमा से परे मात्र भूमी प्रेम और स्वाभी मान को नरंतर प्रेड़ना देता रहा है और देता रहेगा, आमाई एडा पूत जन जेडा राण परताप अकबर शूत ओज के धैं जान शिराण शाब, ओमारा मेवाडी सिरदार लिल घोडेरा अश्वार राणा सुनता जाए जोजे, मेवाडी सिरदार लिल घोडेरा अश्वार राणा सुनता जाए जोजे, सुनता जाए जोजे मेवाडी राणा सुनता जाए जोजे, शुनता जाए जोजे काणा स्थनता जाए जोजेται ।